सबको जय मसीह की। मैं हूं पास्टर Shyam और आप देख रहे हैं Hope Channel Hindi और साथ ही मैं आपका स्वागत करता हूं आज के इस Sabbath School के अध्ययन में। मेरे प्रिय बहन भाइयों, हम सब इस साल के तीसरे त्रिमास में हैं और आज ये दूसरा अध्ययन है। आइए हम सब आज के अध्ययन को शुरुआत करेंगे और आज इसी अध्ययन के ऊपर हमारे साथ विचार विमर्श करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में जुड़े हैं हमारे अतिथिगण। मैं आप सबका स्वागत करता हूं।
स्वागत। मैं पास्टर आर आर Bharthi,
मैं Elizabeth Bharthi,
मैं पास्टर P.M. Lall.
मैं पास्टर Surender Singh.
आइए हम आज के लेसन के अंदर आगे बढ़ेंगे और इस वक्त मैं अनुरोध करना चाहता हूं पास्टर Bharthi जी से कि वो प्रार्थना में अगुवाई करें।
परमपिता परमेश्वर, हम तेरे पास आते हैं, तेरा धन्यवाद देते हैं इस अच्छे अवसर के लिए जो तूने हम तमाम को और हमारे दर्शकों को दिया है कि हम तेरे वचन से परमेश्वर बैठ करके सीख सकते हैं और तेरा वचन परमेश्वर लोगों को के बीच में बांट सकते हैं। तो उससे दुआ करते हैं कि तू हमें से हर एक की अगुवाई कर और अपनी समझ और बुद्धि दे, हमारे दर्शकों के साथ हो, उनको ही परमेश्वर समझ और बुद्धि तेरी तरफ से मिले कि वो तेरे वचन को समझ सकें और अपने जीवन में इस्तेमाल कर सकें। प्रार्थना को सुन और कबूल कर, मसीह यीशु के नाम में मांगते हैं, आमीन।
आमीन। आमीन। बहुत बहुत धन्यवाद पास्टर जी प्रार्थना के लिए। आइए हम आज के अध्ययन की शुरुआत में जाएँगे और आज का जो याद वचन है वो पढ़ेंगे जो कि हमें मिलता है मरकुस की पुस्तक उसके पहले अध्याय के सत्रहवें वचन में। यहां पर कहता है कि यीशु मसीह ने उनसे कहा, मेरे पीछे आओ, मैं तुमको मनुष्यों के मछुआ बनाऊंगा। आमीन। सच में हम यहाँ पर देखते हैं परमेश्वर के इस वचन के अंदर यीशु मसीह की सेवकाई की शुरुआत को। हमने पिछले अध्ययन के अंदर बहुत ही ज्यादा गहन चिंतन किया था कि किस तरीके से मरकुस ने अपनी सेवकाई को शुरुआत करता है और किस तरीके से मरकुस इस पुस्तक को लिखता है जिसके अंदर वो प्रभु यीशु मसीह का एक बहुत ही खूबसूरत परिचय देता है। परमेश्वर के पुत्र के रूप में भविष्यवाणियों के साथ उसको वो जोड़ता है कि यही वो मनुष्य है जो स्वर्ग से उतरा है, जो हम सबके पापों को उठाने के ले जाने वाला है। आइए हम देखते हैं आज का जो विषय है वो है यीशु की सेवकाई का एक दिन। और इस दिन के अंदर देखते हैं किस तरीके से प्रभु यीशु मसीह अपनी सेवकाई को आगे बढ़ाता है। अगर हम देखते हैं आ, इन सुसमाचारों के विषय में, यहाँ पर हमारे पास चार सुसमाचार हैं, मत्ती, मरकुस, लूका और यूहन्ना, जिसमें जो मत्ती, मरकुस और लूका है, ये जो तीनों हैं ये एक दूसरे के साथ मेल करने वाले सुसमाचार हैं। और अगर हम इनको देखते हैं, मत्ती की पुस्तक के देखते हैं तो यहाँ पर मत्ती जो है वो आ, आ, चेला होने के लिए बुलाता है कि तुम चेले के लिए प्रभु यीशु मसीह बुलाता है और साथ में वो प्रचार करता है उस पर्वत पर जो हम कहते हैं पहाड़ी उपदेश, जिसको हम अच्छे तरीके से जानते हैं। उसके बाद में यूहन्ना को हम देखते हैं, यूहन्ना भी जो है वो चेले चेले होने के लिए यहाँ पर बताता है कि यीशु मसीह चेले के लिए होने के लिए लोगों को बुलाता है और साथ में वो पहली शादी के अंदर जहां यीशु मसीह को बुलाया जाता है और जहां प्रभु यीशु मसीह अपने पहले कार्य को वहां पर करते हैं। इसके साथ में अगर हाँ, पहले आश्चर्य कर्म को वहां पर करते हैं और साथ में ही हम देखते हैं कि किस तरीके से जो मरकुस की पुस्तक है ये जो है ये एक बात पे विशेष ध्यान देती है, चेलों के फिर से बुलाए जाने को, और उसके साथ में सैबत के दिन आराधनालय के अंदर प्रभु यीशु मसीह चंगाइयां दे रहे हैं।
आश्चर्य क्रम को पहले आश्चर्य क्रम को
इसके साथ में देखिए जब हम इसके और आगे वचन को पढ़ते हैं तो प्रभु यीशु मसीह यहां पर एक बात कहते हैं अगले अध्ययन के अंदर, मेरे पीछे आओ। ये जो शब्द है ये बहुत ही प्यारा है, जहां पर प्रभु यीशु मसीह चेलों को अपने पीछे बुलाता है और ये हम सबके लिए एक बहुत आशा वाली और एक खूबसूरत बात है, जहां पर प्रभु यीशु मसीह कहते हैं मेरे पीछे आओ, मैं तुम्हें जो है मनुष्य को पकड़ने वाला बनाऊंगा।
आमीन। यस,
यहां पर प्रभु यीशु मसीह अपनी सेवकाई की शुरुआत करते हैं और शुरुआत के अंदर वो पहला जो कदम उठाते हैं वो ये कहते हैं कि मेरे पीछे आओ, मेरे चेले बनो, क्योंकि ये जो कार्य है जो करने के लिए प्रभु यीशु स्वर्ग से इस धरती पर आया, वो चाहता है कि वो कार्य अब हम आगे बढ़कर करें और इस सेवकाई को आगे बढ़ाएं। जी पास्टर जी।
अभी जैसे पास्टर Shyam ने बताया खुदावंद यीशु मसीह की सेवकाई के बारे में और उस दिन के बारे में जिसमें खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी सेवकाई शुरू की, और इसका वर्णन हम मरकुस की किताब उसके पहले अध्याय की 21 आयत से लेकर के और 28 आयत तक का मैं खास करके आपके सामने यहाँ पर जिक्र कर रहा हूँ कि खुदावंद यीशु मसीह अपने चेलों के साथ, विश्वासियों के साथ वो आराधनालय में जो है वो दुआ इबादत कर रहे हैं, प्रार्थना कर रहे हैं, और वहाँ खुदावंद यीशु मसीह लोगों को जो है सुसमाचार दे रहे हैं।
जी।
और जब वो वहाँ पर प्रचार कर रहे हैं, उपदेश दे रहे हैं, तो यहाँ लिखा है कि एक व्यक्ति था जिसमें अशुद्ध आत्मा थी और वो भी जो है वहाँ पर बैठा हुआ था।
जी।
और यहाँ जो है जब वो उस उपदेश को सुनता है खुदावंद यीशु मसीह के, तो यहाँ से मैं परमेश्वर के वचन से पढ़ना चाहता हूँ उसका मरकुस का पहला अध्याय और इसकी ये 24 आयत से खास करके 23 आयत से मैं यहाँ पर पढ़ रहा हूँ कि उसी समय उनके आराधनालय में एक मनुष्य था जिसमें एक अशुद्ध आत्मा थी।
जी। जी।
उसने चिल्ला करके कहा, हे यीशु नासरी, हमें तुझसे क्या काम?
हम्म।
क्या तू हमें नष्ट करने आया है? मैं तुझे जानता हूँ कि तू कौन है, परमेश्वर का पवित्र जन है। यीशु ने उसे डांट कर कहा, चुप रहे और उसमें से निकल जा।
आमीन।
ये आश्चर्य क्रम खुदावंद यीशु मसीह सैबत के दिन आराधनालय में लोगों के सामने, विश्वासियों के सामने ये जो है घटना यीशु मसीह के जीवन में घटती है कि उस अशुद्ध आत्मा को जो उस व्यक्ति के जीवन में काम कर रही थी, वो जो है खुद कहती है कि मैं तुझे जानता हूं कि तू कौन है और तू हमें नष्ट करने क्यों आया है।
जी। आमीन।
और यहाँ यीशु मसीह उसको कहते हैं कि तू चुप रहे और इसमें से निकल जा।
जी।
और वो उसी वक्त उसके जीवन से निकल करके जो है वो चली जाती है।
आमीन।
लेकिन यहाँ जो विश्वासी लोग थे, दो चर्च के मेंबर थे, जो उस दिन प्रार्थना कर रहे थे चर्च में बैठ करके सबत के दिन, वो जो है इस घटना को देख करके बड़े ताज्जुब करते हैं कि ये कैसा व्यक्ति है, ये जो है किस ताकत से ये लोगों को आज्ञा देता है, यहाँ तक कि जो अशुद्ध आत्माएं हैं वो भी उसकी आज्ञा को मानती हैं।
जी। जी। जी।
आमीन।
हम्म।
और वो लोग जो है बहुत जो है वो आश्चर्यक्रम करते हैं, बहुत ही तजुर्बा, बहुत आश्चर्य करते हैं कि ये आदमी जो है कोई साधारण व्यक्ति नहीं है।
अच्छा नहीं है, बिल्कुल।
और इस तरह से खुदावंद यीशु मसीह के इस काम का जिक्र जो है उस क्षेत्र के तमाम लोगों के बीच में जो है वो फैल जाता है।
फैल जाता है, बिल्कुल।
यीशु मसीह के, यीशु मसीह को लोग जो हैं वो जानने लग जाते हैं कि यीशु नासरी जो है वो साधारण व्यक्ति नहीं है, बल्कि एक अशुद्ध आत्माएं भी जो हैं उसकी आज्ञा मान करके लोगों के जीवन से निकल करके चली जाती हैं।
जी। निकल जाते हैं,
आमीन।
तो इस तरह से यीशु मसीह के नाम की महिमा और तारीफ होती है।
बिल्कुल बिल्कुल। आमीन। जी, बहुत बहुत धन्यवाद पास्टर जी आपके इन, इन वचनों के लिए जो आपने रखे हैं। ये बहुत जरूरी है जहां पर प्रभु यीशु मसीह की ताकत को हम देखते हैं कि किस तरीके से उसकी जो सामर्थ है वो कार्य कर रही है। मैं धन्यवाद देता हूं इन विचारों के लिए। प्रिय दर्शकों, आप कहीं मत जाइएगा, हम आपसे मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। हमारी ये चर्चा यूं ही चलती रहेगी। प्रिय दर्शकों, आपका स्वागत है फिर से ब्रेक के बाद, और हम चर्चा कर रहे हैं मरकुस की पुस्तक और देख रहे हैं किस तरीके से एक दिन प्रभु यीशु मसीह की सेवकाई के विषय में। आइए हम जो है आज अपने विचारों में जाएंगे और इन बातों को देखेंगे, चर्चा करेंगे कि किस तरीके से परमेश्वर का जो वचन है हमें और किस तरीके से आशीषित करता है। आइए हम सीधा चलते हैं अपने अतिथिगणों के पास। जी मैम।
जी, thank you pastor Shyam. जैसे कि अभी पास्टर Bharthi ने हमें बताया कि यीशु मसीह सबत के दिन आराधनालय में गए और उन्होंने अपने आगे की अपनी सेवकाई को किया।
जी। किया।
तो ये हम लोगों के लिए कि सबत में जो हम अगर हम शीर्षक देखें आज का कि सबत की मोर ministry, सबत की मोर प्रभु यीशु की जो सेवकाई थी कि खाली भवन में जाना ही नहीं बल्कि और उन्होंने वो प्रभु यीशु हमारे लिए सबसे बड़े प्रेरणा स्रोत हैं, प्रेरणा स्रोत जो हमें सिखाता है जिन्होंने अपने वचनों के द्वारा, तो वो हमें सिखाते हैं कि जो है खाली भवन में जाना ही नहीं काफ़ी है, हमें जो है इसके बाद क्या-क्या करना है।
जी। हम्म। सेवकाई है, बिल्कुल बिल्कुल। हमें जी जी सिखाते हैं, बिल्कुल।
अगर हम पहले अध्याय की मरकुस के पहले अध्याय उनतीस वर्ष को पढ़ते हैं तो वो तुरंत, एक तुरंत वर्ड यहाँ दो बार आ रहा है कि इमीडिएटली या उसी समय वह तुरंत आराधनालय में से निकलकर याकूब और यूहन्ना के साथ शमौन और अंद्रियास के घर आया।
जी। हम्म। उसी समय, बिल्कुल। जी। घर आया, बिल्कुल।
तो उन्होंने अपने जो उनके साथी थे, जो उनके डिसाइपल थे, उनको लेकर वो उनके घर जाते हैं।
हम्म। जी।
तो ये हमें सिखाता है कि हमें जो है जब सबत का और भवन का उपासना हम लोग कर लेते हैं तो उसके बाद हमें क्या करना है, बैठना नहीं है। हमें अपने जो हमारे कोई भी हमारे मित्र हो सकते हैं, हमारा पारिवारिक मित्र हो सकता है, जिनको साथ लेकर हम आगे की जो सेवा हम कर सकते हैं।
आगे की सेवा कर सकते बिल्कुल बिल्कुल।
और उसके बाद हम ये दिखाते हैं कि तीस वर्ष में शमौन की सास ज्वर से पीड़ित थी और उन्होंने तुरंत उसके विषय में उससे कहा।
जी।
तब उसने पास जाकर उसका हाथ पकड़कर उसे उठाया और उसका ज्वर उतर गया और वह उसकी सेवा टहल करने लगे। तो हम क्या देखते हैं पास्टर यहाँ पे कि जो यीशु मसीह वहाँ गए और उनको जैसे ही पता लगा कि ये जो है बीमार है, जो है पतरस की मदर, तो उन्होंने जो है उसको उठाया, हाथ पकड़ के और उसको चंगाई दी।
आमीन आमीन। जी। उठा ली।
और क्या पाते हैं उसके बाद कि वो तुरंत उठकर जो है उनकी सेवा करने लगी।
चंगाई दी आमीन। सेवा करने लगे बिल्कुल।
Yes.
तो ये इससे हम क्या सीखते हैं, हमें ये बहुत अच्छा उदाहरण है उन उसकी सास का कि वो एक जैसी ही उसने अपनी चंगाई पाई और वो जो है परमेश्वर की बातों से चंगाई जो उसको आनंद प्राप्त हुआ, जो सामर्थ्य और जो शक्ति उसको मिली जोर के बाद, और उसने वो लोगों के जो लोग आए हुए थे उसके घर में उनकी जो सेवा में लग गई।
जी। आमीन आमीन। सेवा टहल करने लगे बिल्कुल।
तो हम लोगों को भी जो है परमेश्वर शक्ति देते हैं, सामर्थ्य देते हैं। कभी हम अपने आप में कमजोरी महसूस करते हैं, प्रार्थनाओं के जरिए प्रभु का हाथ हम पर आता है तो हम जो है सामर्थ्य पाते हैं और अब उस काम को आगे बढ़ाएं, करते रहें, घबराएं नहीं। फिर आगे हम चलते हैं, संध्या का समय है और सूरज डूब गया है और उसके बाद हम क्या देखते हैं, सबत का जो ये सूर्य डूबने का सबत सेटिंग है, सब सूर्य डूबने का समय है, सबत समाप्त होने पे है।
जी। हम्म। जी।
उसके बाद भी जब लोगों ने सुना कि जो है प्रभु यीशु ने आराधनालय में कैसे चंगाई दी, तो लोग जो हैं उनके पास भीड़ की भीड़ उनके पास आने लगी।
जी। बिल्कुल।
और वो क्या पढ़ते हैं, डूब गया तो लोग सब बीमारों को और उन्हें जिनमें दुष्ट आत्माएं थी उसके पास लाए और सारा नगर द्वार के पर इकट्ठा हो गया।
हम्म।
अब देखो
Amen.
क्या बात।
कितनी भीड़ की भीड़ जो है उस द्वार पर, पतरस के द्वार पर इकट्ठी हो गई।
जी।
वहाँ उनके चेले भी थे और प्रभु यीशु थके नहीं।
जी।
प्रभु यीशु ने ये नहीं सोचा कि मैं थक गया हूँ, मैं सेवकाई में हूँ और मैं जो हूँ अब अपने काम को ख़त्म करूँ।
जी।
तो अजीज़ों, इस बात से हम ये सीखते हैं कि हमें जो है, हम लोग जो सीख रहे हैं प्रभु की सेवा को, ये प्रभु यीशु ने कैसे सिखाया, तो हमें भी जो है सबत को सिर्फ घर में या उपासना करके ना बिताएं, बल्कि जैसा उन्होंने हमें सिखाया कि दूसरों की सेवा करना, दूसरों के प्रति अपने जो है प्रोत्साहित करना, उनके लिए प्रार्थना करना, ये हमारे सिखाता है ये जो वचन है।
बिल्कुल। एक दूसरे के साथ मेल जोल करना बहुत जरूरी है
Mail जोल करना।
जी जी
सैबत के बाद में। वास्तव में यही सैबत का मतलब है।
Thank you thank you sister, बहुत अच्छा आपने एक्सप्लेन किया।
जी पास्टर जी।
हम देखते हैं प्रभु यीशु मसीह की ministry जो है वो आरंभ होती है उसकी जो है वो दुष्ट आत्माओं की ministry से, जब वो एक दुष्ट आत्मा ग्रस्त आदमी को निकालते हैं
जी।
जी।
और उसके बाद जो है वो हम देखते हैं कि कि, कि किस तरीके से प्रभु यीशु मसीह जब वो चंगाई की जो है वो ministry अपनी से सेवकाई करते हैं।
जी।
तो ये सब चीज़ें जो है, ये सब चीज़ें जो है, ये पास्टर ये हमें बताती हैं कि प्रभु यीशु मसीह की सेवकाई किस तरीके से जो है उन्होंने आरंभ की।
जी।
लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं मरकुस जो है, मरकुस एक चीज मरकुस को जो है वो आकर्षित करती है, और वो जो चीज जो आकर्षित करती है मरकुस को, वो प्रभु यीशु मसीह की जो है वो प्रार्थना करने की जो
आरंभ किए, बिल्कुल। जी।
आमीन, आमीन।
ताकत थी उनकी, यानी समय समय के ऊपर जैसे उनको अवसर मिलता था वो अपना समय निकाल के प्रार्थना में जाते, प्रार्थना में जाते थे।
हम्म, आमीन, आमीन। प्रार्थना करते थे, बिल्कुल बिल्कुल।
मैं पढ़ना चाहूंगा यहाँ वचन में से आपके लिए, आ, पहला अध्याय, पहला अध्याय उसके पैंतीसवें वचन में लिखता है बाइबल में, कहता भोर को दिन निकलने से बहुत पहले वह उठकर निकला
जी। हम्म।
हम्म।
और एक जंगली स्थान में गया और वहां प्रार्थना करने
जी।
जी, बिल्कुल
लगा,
आमीन, आमीन, आमीन।
सही।
यानी वहां प्रार्थना करने लगा। तब शिमोन और उसके साथी उसकी खोज में गए और जब वो मिला तो उससे कहा, सब लोग तुझे ढूंढ रहे हैं।
हम्म।
उसने कहा, आओ हम और कहीं आपस में बस्तियों में जाएं कि मैं वहां भी प्रचार करूं, क्योंकि मैं इसी के लिए निकला हूं।
हम्म। बिल्कुल। आमीन।
तो यहां पर प्रार्थना जो है, इससे ये प्रार्थना में जीवन हमारा जो है वो कितना
हम्म।
जी,
आवश्यक है, कितना आवश्यक है।
आवश्यक है, बिल्कुल।
यदि प्रभु यीशु मसीह स्वयं जो थे, यदि वो खुद परमेश्वर होकर, प्रभु होकर, ईश्वर होकर, यदि वो स्वयं जो है वो प्रार्थना में इतने लगे हुए थे और इतनी प्रार्थना मनुष्य रूप में आकर इस पृथ्वी के ऊपर करते थे, तो हमें और कितना अधिक जो है वो प्रार्थना
जी।
बहुत सही, बहुत।
में लगे रहना चाहिए,
लगे रहना चाहिए, बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
कितना अधिक प्रार्थना में लगना चाहिए। क्योंकि दुष्ट आत्मा को निकालने की सेवकाई, मरीजों की सेवकाई,
जी।
हम्म।
इसके लिए पीछे जो ताकत है, हमारी शक्ति जो है वह पीछे जो हमारी मनुष्य को कामयाब करती है वो है प्रार्थना, प्रेयर।
प्रार्थना है, बिल्कुल बिल्कुल पास्टर
पर कई बार हम लोग क्या करते हैं, हमारी एक रूटीन प्रार्थना होती, सुबह उठे हैं प्रार्थना किया है, अपने परिवार के लिए प्रार्थना किया है, अपने बच्चों के लिए प्रार्थना किया, चर्च के लिए प्रार्थना किया, कभी हम जो है वो अपने किसी मरीज के लिए प्रार्थना करते, तो एक रूटीन प्रार्थना एक करते हैं।
जी, जी।
लेकिन एक जो कंसंट्रेशन जो यहाँ से मेल जो बनना चाहिए हमारा, वो मेल नहीं हमारा बन
जी, बिल्कुल। जी बिल्कुल।
जी।
पाता।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो प्रभु के साथ एक स्पिरिचुअल, एक आत्मिक जो है वो कनेक्शन जो है वो एक जुड़ जाए, उसके साथ हम एक हो जाए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो प्रार्थना वो होती है जब हमारी दिमाग की पूरी शक्तियां जो है इस संसार से अलग हटकर परमेश्वर के ऊपर जो है वो निर्भर हो जाए,
हम्म। आमीन
आमीन।
है ना।
आमीन आमीन।
तो वो प्रार्थना, ताकतवर प्रार्थना, शक्तिशाली प्रार्थना, वो मनुष्य के जीवनों को बदलने की सामर्थ्य रखती है वो प्रार्थना।
बदलने की। हम्म, बिल्कुल।
और यदि उस प्रार्थना को हम लेके चलते हैं तो मैं सोचता हूं कि मसीह की तरह हमारी सेवकाई भी कामयाब हो सकती है।
जी। हो सकते हैं। आमीन आमीन।
आमीन।
बहुत बहुत धन्यवाद पास्टर जी आपके इन अच्छे विचारों के लिए। सच में जब हम देखते हैं प्रार्थना के विषय में, सेवकाई के विषय में, प्रार्थना जो है एक तरीके से रीढ़ की हड्डी है हमारी सेवकाई की।
बिल्कुल,
अगर हल्की सी कुछ दिक्कत हुई तो हम गिर जाएंगे, हम उठ नहीं पाएंगे।
जी।
या राइट,
अच्छे विचारों के लिए धन्यवाद पास्टर जी। प्रिय दर्शकों, आपका धन्यवाद कि आप हमारे साथ जुड़े हैं।
thank you.
आप हमारे साथ यूं ही जुड़े रहें क्योंकि हम मिलते हैं आपसे एक छोटे से ब्रेक के बाद। प्रिय दर्शकों, आपका स्वागत है फिर से ब्रेक के बाद। हम चर्चा कर रहे हैं मरकुस की पुस्तक पे और हम चर्चा कर रहे हैं प्रभु यीशु मसीह की सेवकाई के लिए कि किस तरीके से यीशु मसीह अपनी सेवकाई के उस एक दिन को कार्य करते हैं और किस तरीके से उस कार्य का यहाँ पर मरकुस जो है हमें बताता है कि किस तरीके से प्रचार कर रहे हैं और किस तरीके से वो अपनी सेवकाई को आगे बढ़ाते हैं। आइए हम जानते हैं आगे की अध्ययन में जाते हैं और जानेंगे कुछ और महत्वपूर्ण बातें हमारे अतिथिगणों से। जी पास्टर सुरेंद्र जी।
धन्यवाद करते हैं पास्टर Shyam का। और आज हम तमाम जो है मरकुस की पुस्तक से हम सीख रहे हैं परमेश्वर की सेवकाई के बारे में, और ख़ास तौर से हमने देखा कि परमेश्वर की सेवकाई किस प्रकार से जो है वो आरंभ हुई है।
जी। जी। हम्म।
और आज जो इस वक्त हमारा जो बातचीत हो रही है वो है परमेश्वर के अहम चमत्कारों के बारे में।
जी।
खुदा की जो सेवकाई है उसमें जो अहम हिस्सा रहा है वो उसके चमत्कारों का रहा है।
जी।
और उन चमत्कारों के जरिए जो है जो भीड़ थी, जो दुखी और लाचार लोग होते थे, वो परमेश्वर के पास आते थे और वो चंगाइयां पाते थे।
जी। हमें
लेकिन उससे पहले जैसे पास्टर के द्वारा बताया गया कि परमेश्वर जो है उसने भी सबसे बढ़कर जो उसने एक अहम कार्य था वो थी प्रार्थना।
हम्म।
प्रार्थना से जो है परमेश्वर की सेवकाई जो थी वो शुरू होती थी।
जी बिल्कुल।
आइए इसी चीज को हम एक और व्यक्ति के रूप में पाते हैं जिसको ये चंगाई मिली परमेश्वर के द्वारा।
जी।
उसे हम देखते हैं कि मरकुस की पुस्तक उसका पहला अध्याय और उसकी चालीसवीं वर्ष में बताया है कि एक कोढ़ी से बीमार व्यक्ति जिसको कोढ़ हो चुका था और वह अपनी बीमारी से बहुत परेशान था, और जब उसे प्रभु यीशु के बारे में पता लगता है तो वह प्रभु यीशु के पास आता है और उससे दरखास्त करता है,
जी। जी। जी।
यस।
यदि तू चाहे तो मुझे चंगा कर सकता है।
बिल्कुल।
खुदावंद यीशु मसीह ने जो है उस पर तरस खाया और अपना हाथ बढ़ाया और उसको जो है चंगाई प्राप्त हो गई।
चंगाई
आमीन।
और जब उसे चंगाई प्राप्त हो गई, खुदावंद यीशु मसीह ने उससे कहा कि तू जा और इस बात को किसी से भी ना बताना।
ना बताना।
प्रिया जी, जो आज का जो हमारा शीर्षक है वो यही है, परमेश्वर की सेवकाई जो है वो गुप्त सेवकाई है।
हम्म।
और इसमें हम देखते हैं कि प्रभु यीशु ने जब उससे कहा कि तू किसी को जाकर के नहीं बताना, लेकिन उसने क्या किया, उसने वापस आया और वापस आकर के उसने जो है उस कार्य के बारे में जो है वो अपने आप को रोक नहीं सका।
हम्म, बिल्कुल।
और जब वो अपने आप को नहीं रोक सका तो इसमें हम देखते हैं कि प्र-, प्रभु यीशु मसीह ने उसके सामने आगे कौन से कार्य, कौन सी जो है, अ, दिक्कतें उसके सामने आई।
हम्म।
मेरे साथ में निकालिए मरकुस की पुस्तक, उसका पहला अध्याय और उसकी 45 वर्ष में लिखा है, बड़े साफ लफ्जों में, बड़े क्लियर लफ्जों में बताया है प्रभु यीशु के बारे में।
जी। जी। जी।
परंतु वह बाहर जाकर इस बात का बहुत प्रचार करने लगा।
हम्म।
कौन करने लगा? वो रोगी जो कोढ़ से पीड़ित था।
रोगी पीड़ित था, बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि प्रिय जी, जो हम देखते हैं कि, अ, पुराने अहदनामे में लेव्यवस्था की पुस्तक उसके 13वें अध्याय में बताया गया है, और इस बात को भी जो है पुराने जमाने में लोग इस बात पर बहुत गंभीर गहराई से सोचते थे कि कोढ़ की बीमारी एक ऐसी बीमारी है कि वह छुआछूत की बीमारी
जी। जी।
अशुद्ध
है,
हम्म।
बीमारी है।
बहुत अशुद्ध बीमारी है जिससे घृणा होती है।
जी।
और उस समय में अगर किसी शख्स को हो जाती थी तो उसे वो गांव से बाहर निकाल दिया करते थे।
बाहर निकाल देते थे, बिल्कुल।
लेकिन यहां पर जब ये कोढ़ से, अ, पीड़ित व्यक्ति प्रभु के पास आता है और प्रभु अपना हाथ बढ़ा करके उसको चंगा करता है, और यहां पर 45वीं आयत में बताया है कि उसने बाहर जाकर के बहुत प्रचार करा और यहां तक कि फैलाने लगा कि यीशु फिर खुल्लम खुल्ला नगर में ना जा सका।
जी। जी। ना जा सका,
क्यों? क्योंकि परंतु वह बताया कि जंगली स्थानों में रहा और चारों ओर से लोग उसके पास आते रहे।
आते रहे,
क्यों आते रहे? ताकि लोगों को विश्वास और चंगाइयां मिलती रहीं, और इसी प्रकार से लोग भीड़ जो है प्रभु के पास उमड़ती चली गई।
मरते चले गए।
आज हम देखते हैं कि हम तमाम को जो है प्रभु यीशु के पास जाने की जरूरत है।
बहुत जरूरत है, बिल्कुल बिल्कुल।
Thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद पास्टर जी इन अच्छे, अ, विचारों के लिए। और ये सच में ये एक, अ, विचार बहुत ही अच्छा है कि यीशु मसीह सेवकाई को बढ़ा रहे थे, लेकिन वहां पर वो खुल्लम खुल्ला उस प्रचार को किसी कारणवश नहीं कर पाए। तो आज यहाँ पर हमने देखा जिस तरीके से अध्ययन के अंदर बात चल रही है, एक आत्मिक, अ, सबक हमें यहाँ मिल रहा है जिस तरीके से हमने बातें करी हैं। तो मैं यहाँ पर, अ, मिसेस आर आर भारती जी से जानना चाहता हूँ कि इस अध्याय में और हम किस तरीके से आत्मिक सबकों को लेकर सेवकाई को आगे बढ़ा सकते हैं।
जी, धन्यवाद पास्टर Shyam.
जी।
जैसा कि हमने देखा इसमें कि प-, प-, परमेश्वर की, प्रभु यीशु की बुलाहट, कि उन्होंने अपने चेलों को बुलाया, तो हम देखते हैं कि हमारे लिए भी ये बुलाहट है।
जी।
हमारे बहुत से लोग अजीज हैं जिनके लिए ये बुलाहट है, और उनके दिलों में पवित्र आत्मा के जरिए ये बात आती है कि हम जो हैं जाएं, परमेश्वर की सेवकाई में अपने आगे बढ़ाएं।
जी। जी। जी।
तो जब उनको बुलाहट है तो उसको स्वीकार करें और उस कार्य के लिए वो अपने जीवन को प्रेरित करें।
आमीन। जी। बिल्कुल।
और दूसरी बात ये मैं ये देख रही थी कि एक चीज़ हम लोगों ने देखा कि प्रभु यीशु ने जब चंगाई दी तो कितने हर्षोल्लास के साथ लोग जो हैं, एक जो उनकी कमजोरियां थी, शारीरिक या आत्मिक या मानसिक, जो भी तकलीफें उनकी थी, उससे वो जो है स्वतंत्रता पा रहे थे और उनमें हर्षोल्लास था, खुशी सी।
हम्म। बिल्कुल। जी। आमीन।
मिसेस ई जी वाइट को इस बात को डिजायर ऑफ एजेस में कहती हैं कि उनके मन हृदय से आनंदित थे। इसलिए हमारे लिए भी ये बहुत ज़रूरी है कि जब हम किसी के पास जाते हैं, जो सबत की घड़ियां हैं उसमें हमें कैसे बिताना है, लोगों से मिलना है।
हम्म।
बहुत से लोग हमारे आस पड़ोस में ऐसे हैं जो दुखी हैं, डिस्करेज्ड हैं, उनको हमें जाके सांत्वना देनी है।
जी। जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
हम चंग प्रार्थना कर सकते हैं चंगाई की, ताकि उनको चंगाई मिले।
आमीन।
और हम किसी तरह का, जैसे कि पास्टर सुरेंद्र ने बताया कि किसी तरह का भेदभाव ना करें कि कोई छोटा गरीब परिवार है या कुछ इस तरह का।
भेदभाव ना रखें।
प्रभु यीशु ने कहीं चंगाई हाथ छू के चंगाई दी, कहीं उन्होंने बोला और उनको चंगाई मिली।
हम्म।
तो हमें जो है इस बात का ध्यान रखना, ये हम लोग को बहुत कुछ सीखने को मिलता है इस बात से जो प्रभु यीशु ने हमको सिखाया।
बिल्कुल बिल्कुल।
ये आत्मिक जीवन, जो आत्मिक जीवन हमें अपना कैसे जीना है और हमें बढ़ना है और लोगों के पास जाना है, दुआ करनी है उनके लिए और जो है उनको जो है प्रभु के लिए तैयार करना है।
जी। जी। हम्म। बिल्कुल।
Yes, yes, आमीन, आमीन,
बहुत बहुत धन्यवाद मैम आपके इन अच्छे विचारों के लिए।
हाँ
आ, मैं आपका धन्यवादित हूँ कि आप हमारे साथ स्टूडियो में आए और धन्यवादित है दर्शकों, आपने जो है इन विचारों को और इस अध्ययन को बड़े ध्यान से सुना है। आइए आज हम के आज के इस लेसन को, इस अध्ययन को अंत में जाएंगे और मैं इस वक्त Mrs.Bharthi जी से अनुरोध करूंगा प्रार्थना में अगुवाई करें।
जी, आइए दुआ करेंगे। हमारे स्वर्गीय दयालु पिता परमेश्वर, अपने हाथों को जोड़कर पूरी नम्रता के साथ आपके पास आते हैं। प्रभु जी, आपके सुंदर अवसर के लिए कि आपके वचनों को, जो आत्मिक सेवा जो आपने की और, अ, श-, शारीरिक सेवा लोगों की की, जो हम वचन में पढ़ते हैं मरुस-, मरकुस के अध्याय में, प्रभु जी विनती करते हैं कि ये जो हम सब कुछ सीख रहे हैं, प्यारे पिता आपसे विनती करते हैं कि हम इसको अपने जीवन में कार्यरत करने वाले हो सकें, इसको आगे बढ़ाने वाले हो सकें। और मैं दुआ करती हूँ हमारे जो दर्शक इस समय जो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, प्यारे पिता होप चैनल के, हिंदी होप चैनल के द्वारा विनती करते हैं कि Sabbath School के द्वारा जो है हम लोगों के जीवन में बदलाव आए, हम जो हैं प्रभु की सेवा को अपने जीवन में अपनाएं और उसके लिए अपने कार्यों को आगे बढ़ाएं। सारी आशीष अपने प्रभु, अ, प-, परमेश्वर के, अ, पुत्र प्रभु यीशु के नाम में मांगते हैं, सुन और ग्रहण कीजिए। आमीन।
आमीन, आमीन,
बहुत बहुत धन्यवाद प्रार्थना के लिए। प्रिय दर्शकों, आपका धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। हम आपसे मिलते हैं अगले अध्ययन में। तब तक आप सबको जय मसीह की।